Hi everyone, welcome back to my channel and welcome back to another video. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे ही होंगे। तो चलिए, इस बार जो हॉल होने वाला है वो Flipkart से है। टोटल फोर कुर्ती जो मैंने Flipkart से पिक की है। मुझे पर्सनली वो कुर्ती इतनी पसंद आई है क्योंकि उनकी खूबी ये है कि वो सुपर डुपर अफोर्डेबल हैं, सुपर डुपर क्वालिटी के साथ। I am sure ये कुर्ती आपको भी बहुत पसंद आने वाली है, सो इस वीडियो को मिस नहीं करें। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होने वाली है। तो मैं सबसे पहले जो आपको कुर्ती दिखाने वाली हूँ वो इस तरह से ग्रीन कलर में है। ये मेरी फेवरेट कलर है, सॉरी फेवरेट कुर्ती है पूरे हॉल में। मुझे पर्सनली ये कुर्ती सबसे ज़्यादा पसंद आई है। तो मुझे जो सबसे ज़्यादा पसंद आई है वो मैं सबसे पहले आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो you can see इस तरह से आपको इसका जो फ्रंट नेक है वो राउंड नेक मिलेगा एंड बैक नेक भी ऑल्सो राउंड मिल जाता है आपको। एंड इस तरह से आपको इसकी थ्री फोर्थ स्लीव मिल जाती है एंड स्लीव के आगे आपको इस तरह से पाइपिंग लगी मिल जाती है। एंड आपको इस तरह से इसके फ्रंट पे पोटली बटन मिल जाते हैं इस तरह से। एंड ये पोटली बटन जो है पिंक कलर में है, पूरे कुर्ती में इस तरह से फ्लावर बने हुए हैं, पिंक एंड प्रिंट है ये पूरी कुर्ती में dark green कलर से, येलो से एंड पिंक कलर से। तो इसी तरह से ये पिंक कलर की पाइपिंग लगी हुई है एंड पिंक कलर से ही ये पोटली बटन लग रखे हैं। You can see बहुत ही प्यारा लग रहा है ये डिज़ाइन एलिमेंट। पर्सनली मुझे तो ये बटन इतने अच्छे लग रहे हैं। तो जो इसका ओरिजिनल में कलर है शायद वो कैमरा में नहीं आ रहा, बट इसका गाइस जो ओरिजिनल कलर है तो वो बहुत ही प्यारा कलर है। ये समर अप्रोप्रिएट कलर है, you can see. And एक फ्लेयर्ड कुर्ती है ये वाली। एंड इसका जो फ्लेयर है आपको काफ़ी फ्लेयर मिल जाता है, अबाउट थ्री एंड हाफ मीटर आपको इसका फ्लेयर मिल जाता है एंड फोर्टी एट इंच इसकी लेंथ है। एंड इसका जो गाइस फैब्रिक है वो प्योर कॉटन है, बहुत ही सॉफ्ट है ये फैब्रिक एंड समर अप्रोप्रिएट है, कलर भी एंड फैब्रिक भी। एंड अगर इसके हम डिज़ाइन की बात करें तो डिज़ाइन इसका मुझे इतना अच्छा लगा एंड इसकी जो फैब्रिक की क्वालिटी और इसका कलर कॉम्बिनेशन, तो मैंने इसको पेयर किया है पिंक प्लाजो के साथ, तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। आप ट्राई हॉल में देख सकते हैं, बहुत ही प्यारी लग रही है ये कुर्ती। एंड गाइस जो इसका प्राइस है ओनली फाइव फोर्टी, फाइव फोर्टी के अकॉर्डिंग आप मुझे ये पर्सनली बहुत अच्छी लगी, तो आप इसको ट्राई कर सकती हैं क्योंकि इसकी जो फैब्रिक क्वालिटी, डिज़ाइन एलिमेंट सब कुछ मुझे इसका ओके लगा। इसमें एक भी माइनस पॉइंट मुझे नहीं लगा इस कुर्ती में। तो next kurti dark blue colour में है, you can see.
एंड इस तरह से इसका भी आपको जो फ्रंट नेक है वो राउंड नेक मिल जाता है and back neck also round. इसको सारी कुर्ती को मैंने स्मॉल साइज़ में परचेज़ किया, ओनली वन कुर्ती जो मीडियम साइज़ में परचेज़ की है उसका मैं बता दूंगी कि वो कौन सी है। एंड इस तरह से आपको इसकी थ्री फोर्थ स्लीव मिल जाती है। स्लीव के आगे आपको इस तरह से पॉम पॉम की डिज़ाइन मिल जाती है जो रेड कलर में है। एंड इस तरह से इसके फ्रंट पे योक पर इस तरह से डिज़ाइन किया गया है, you can see. And ये भी एक अम्ब्रेला स्टाइल में कुर्ती है एंड पहले वाली भी अम्ब्रेला स्टाइल में थी, उसको भी मैंने स्मॉल साइज़ में ही परचेज़ किया था। गाइज इसका जो फैब्रिक है वो रियोन मिल जाता है और इस तरह से आपको बहुत ही प्यारी डिज़ाइन मिल जाती है। एम्ब्रॉयडरी है, रेशम वर्क से की गई है, you can see इस तरह से। एंड टैसल्स जो हैं लगी हुई वो भी रेशम से हैं, रेशम थ्रेड का यूज़ किया गया है, you can see. मैं पास से आपको दिखा देती हूँ इसकी जो एम्ब्रॉयडरी है। एंड इस तरह से ये भी एक फ्लेयर्ड कुर्ती है, तो फ्लेयर्ड के नीचे भी आपको इस तरह से पॉम पॉम लगी मिल जाती हैं, you can see. And इसकी जो लेंथ है आपको 41 इंच मिलेगी एंड फ्लेयर जो आपको मिलेगा 2.50 से थोड़ा सा ज़्यादा ही फ्लेयर मिल जाता है। फ्लेयर पे जो पॉम पॉम लगी हुई है तो ये मुझे सबसे ज़्यादा इसका जो प्यारी लग रही है, you can see. And काफ़ी अच्छा कलर कॉम्बिनेशन लग रहा है। एंड इसका जो फैब्रिक है वो रियॉन है, मैंने इसको स्मॉल साइज़ में परचेज़ किया है। एंड गाइस जो इसका प्राइस है, इसका प्राइस है 590। एंड uh, मैंने इस सेम ऐसी कुर्ती मीशो से भी परचेज़ की है एंड दोनों का कंपैरिजन मैं नेक्स्ट वीडियो में करूंगी। दो तीन चीज़ें हैं जो मैंने फ्लिपकार्ट से भी परचेज़ की है एंड मीशो से भी, मैं नेक्स्ट वीडियो में उनका कंपैरिजन वीडियो करूंगी कि मुझे इनकी क्वालिटी और प्राइस वाइज ये कैसी लगी हैं। तो 590 के अकॉर्डिंग मुझे ये कुर्ती अच्छी लगी, इसके जो डिज़ाइन एलिमेंट, फैब्रिक क्वालिटी सब कुछ इसका ओके लगा, कोई भी माइनस पॉइंट इसका भी मुझे नहीं लगा। एंड इसको कंपेयर करूंगी नेक्स्ट वीडियो। जो है वो इस तरह से ग्रीन कलर में मिली है मुझे, dark green कलर में है, you can see. इस कुर्ती को मैंने मीडियम साइज़ में परचेज़ किया है। इसका फ्रंट नेक भी आपको राउंड नेक मिल जाता है एंड बैक नेक नेक भी आपको राउंड ही मिलेगा। एंड थ्री फोर्थ स्लीव मिल जाती है। स्लीव के आगे आपको इस तरह से ये पाइपिंग मिल जाती है, ये ऑरेंज कलर में है ये piping, you can see. And ये पूरा जो प्रिंट किया गया है कुर्ती पे आपको इस तरह से मिल जाता है, फॉयल प्रिंट है ये। एंड ये भी ऑरेंज एंड गोल्डन कलर से है ये प्रिंट प्रिंट जो है। एंड इस तरह से आपको नेक पर भी ये प्रिंट मिल जाता है, you can see इस तरह से। एंड इस तरह से ये जो डिज़ाइन एलिमेंट है काफ़ी प्रिटी लग रहा है, you can see इस तरह से योक पे। एंड योक पे गैदर्स डली हुई हैं, सिर्फ ऐसे बीच बीच ओनली बीच में ही है, you can see इस तरह से।
एंड फिर इस तरह से थोड़ा सा छोड़कर नीचे फिर इस तरह से प्रिंट स्टार्ट हो जाता है इस तरह से, you can see. And bottom पे जो प्रिंट है वो मैं आपको इस तरह से दिखा देती हूँ कि किस तरह का है वो प्रिंट। बॉटम में इस तरह से आप, आपको प्रिंट मिल जाता है कुर्ती के। एंड ये बॉटम में भी इसके इस तरह से पाइपिंग लगी हुई है, you can see orange colour में। एंड इसकी लेंथ आपको मिल जाती है 53 एंड इसका फ्लेयर जो है वो 2 मीटर से भी कम है, ज़्यादा फ्लेयर इस कुर्ती में आपको नहीं मिलेगा। एंड इसका जो फैब्रिक है इसका भी फैब्रिक रियॉन है। एंड इसका जो गाइज प्राइस है, इसका प्राइस है 540। 540 के अकॉर्डिंग ये कुर्ती भी मुझे अच्छी लगी, तो आप अगर ट्राई करना चाहते हैं इसको ट्राई कर सकते हैं। जो नेक्स्ट कुर्ता है वो इस तरह से ब्लैक कलर में है एंड आपको इसका फ्रंट एंड बैक नेक दोनों ही राउंड नेक मिल जाते हैं। एंड इस तरह से बहुत ही प्यारी डिज़ाइनिंग मिल जाती है नेक पर आपको। एंड यू कैन सी बहुत ही प्यारी लग रही है पिंक एंड येलो कलर से। तो मैं ये रेशम थ्रेड के साथ एम्ब्रॉयडरी की गई है, यू कैन सी, मैं पास से भी दिखा देती हूँ। और बहुत ही फिनिशिंग के साथ एम्ब्रॉयडरी की गई है। एंड ये विदाउट स्लीव है कुर्ती। एंड इसके अंदर हाफ स्लीव इन्होंने दे रखी है, अगर कोई अटैच करवाना चाहे तो करवा सकता है। तो ये एक ए लाइन कुर्ता है, इसमें साइड में कोई भी स्लिट नहीं दी गई। एंड इसकी जो लेंथ है वो 43 इंच है। मैंने इसको स्मॉल साइज़ में परचेज़ किया है। एंड इसका जो फैब्रिक है अगेन रियोन फैब्रिक है। एंड गाइज इसका जो प्राइस है ओनली थ्री फोर्टी। 340 के अकॉर्डिंग ये कुर्ती भी मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी, क्योंकि बहुत ही अच्छे डिज़ाइन एलिमेंट के साथ एंड बहुत ही अच्छी फैब्रिक क्वालिटी एंड फिनिशिंग के साथ ये बहुत ही अच्छी डील है, आप इसको भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये था फ्लेयर्ड कुर्ती हॉल। मुझे क्लोथिंग हॉल करना, प्रोडक्ट रिव्यू करना एंड और भी लाइफस्टाइल से रिलेटेड वीडियो पोस्ट करना बहुत अच्छा लगता है। एंड मैं अपने काम को लेकर बहुत पॉजिटिव हूँ, अपना 100% देने की कोशिश करती हूँ। अगर आपको मेरे काम करने का तरीका अच्छा लगे तो अभी आपका काम स्टार्ट हो जाता है। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें एंड पास में लगे बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। मैंने आपको काफ़ी एक साथ काम बता दिए, ज़्यादा तो नहीं हो गया, उसके लिए आई एम सॉरी। तो फिर मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक बाय बाय, नमस्ते, टेक केयर, सत श्री अकाल।